हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप? आज मैं आपसे एक खास बात करने वाला हूं। मैं आपको बता रहा हूं, आप में से बहुत सारे लोग मैं देख रहा हूं वो क्या कर रहे हैं, जैसे मुझे बताते हैं कि सर बाजार काफ़ी गिरेगा, काफ़ी गिरेगा और माल बेची जा रहे हैं, गिरावट पे उठाएंगे। देखो गिराने के चांसेस हैं, मैं इस बात से डिनाई नहीं कर रहा हूं कि गिरने के चांसेस नहीं है, गिरने के चांसेस हैं, पर भाई साहब उतने ही बढ़ने के भी चांसेस हैं और एक बड़ी तेजी भी देखने को आ सकती है। कारण बताता हूं क्यों। दिसंबर 2021, नवंबर अक्टूबर के बाद नवंबर 2021 से माहौल खराब हुआ था, दिसंबर 2021 में भारी गिरावट आई थी और फिर जो माहौल खराब हुआ अभी तक संभला नहीं है, यानी मोटा मोटा डेढ़ साल हो गया है। टाइम वाइज करेक्शन भी और इंडेक्स वाइज भी। पीक बनाया लगभग 19,000 का, आज गिरा पड़ा है लगभग 17,600 के लपेटे में, यानी पीक से 1400 पॉइंट डाउन। अभी 17,000 के नीचे चला गया था, फिर रिकवरी ले ली। बाजार गिरने का नाम नहीं ले रहा, सारे नेगेटिव फैक्टर्स इनबिल्ट हो गए हैं और भी नेगेटिविटी आ सकती है, रिसेशन का भी डर है। अब होता क्या है, जब रिसेशन का डर होता है और जब रिसेशन आता है, जब सबको लगता है बाजार गिरेगा और सब माल खाली करके बैठ जाते हैं, तभी बाजार भागता है। इस वक्त आपको अपनी निगाहें चील जैसी रखनी पड़ेगी, ईगल जैसी रखनी पड़ेगी और गाना गाना पड़ेगा, gone are bulls gone are bears, eagle is the winner, let's be clear. आप में से बहुत सारे लोग दहाड़े मार मार के रोओगे। इसमें दो तरह के लोग आएंगे, एक वो जिन्होंने ढेर कैश रखा हुआ है, ढेर, और इंतजार कर रहे हैं कब बाजार गिरेगा, कब बाजार गिरेगा, बहुत सस्ते रेटों पे सारा माल उठाऊंगा। बाजार ऐसा भागेगा आप रोते रह जाओगे, अपने आप को पकड़ पकड़ के मारोगे, लोगों से कहोगे मुझे पीटो मुझे पीटो, क्योंकि मैंने माल नहीं खरीदा। मैं उन लोगों को बता दूं जो बहुत इंतजार कर रहे हैं, भाई ऐसे ढेरों शेयर हैं जो आज भी 10,000 11,000 के इंडेक्स लेवल पे अवेलेबल हैं। कंपनियां सही है, अर्निंग में ज्यादा परिवर्तन नहीं आया है, अच्छे रेट पे उपलब्ध हैं, उन शेयरों को उठाओ। ये वो लोग हैं जो बस मंदा ही मंदा देख रहे हैं, वो दहाड़े मार मार के रोएंगे। और दूसरी कैटेगरी के वो लोग हैं जिन्होंने सारा पैसा बाजार में लगा दिया है और माल बेच ही नहीं रहे। आज भी बहुत सारे शेयर ऐसे हैं जो अपने लाइफ टाइम हाई के नजदीक घूम रहे हैं, उनके पास बड़े हुए हैं, वो सोच रहे हैं ये साला 4 गुना हो जाएगा, 10 गुना हो जाएगा। ऐसा नहीं होता हर शेयर के साथ, वो माल ही नहीं बेच रहे हैं।
और अगर बाहर बाजार गिरा तो फिर वो देखते रह जाएंगे, नीचे के रेटों में बढ़िया शेयर उठा नहीं पाएंगे। ये लोग भी दहाड़े मार मार के रोएंगे, हालांकि दहाड़े मार मार के ज्यादा रोएंगे पहले वाले, क्योंकि क्या होता है अगर आपके पास माल पड़ा है और बाजार गिर जाता है, आपके पास पैसे नहीं है, कोई बात नहीं, आपने नया माल सस्ते रेटों पे नहीं उठाया तो इनको इतना दुख नहीं है। थोड़ा सा दुख ये होता है कि यार सस्ते रेट पे माल ले लिया, पर माल पड़ा है, जब बाजार चढ़ता है जो पड़ा होता है वो बढ़ जाता है। पर जो लोग ज्यादा कैश होल्ड करके बैठे होते हैं ना, वो भाई साहब बहुत ज्यादा रोते हैं, क्योंकि जब बाजार भागता है उनके पास शेयर नहीं होते, सिर्फ कैश होता है, और कैश चीख चीख के कहता है कि मैं कुछ नहीं कमा के दूंगा, मैं जैसा हूं वैसा ही रहूंगा। तिजोरी में रख दो पैसे, खोल खोल के देखो, पैसे कभी नहीं बढ़ते, उतने ही रहते हैं। बैंक में पैसे रखोगे एफडी जैसा ब्याज आ जाएगा और वो इन्फ्लेशन को भी नहीं काट पाएगा। तो वो लोग जो इंतजार कर रहे हैं कि भैया बहुत ज्यादा बाजार गिरेगा, वो बहुत धाड़े मार मार के रोएंगे। मैं आपको बता रहा हूं, चेता रहा हूं, निगाहें गाड़े रखो, बाजार में दोनों तरफ की चीजें हैं। आज ही आज में देखो मैंने लगभग साढ़े पांच लाख का प्रॉफिट अर्न किया है, जिसका लाइव डेमो मैंने अपने स्टूडेंट्स को दिया है। अगर आप भी लाइव डेमो देखना चाहें, व्हाट्सएप के स्टूडेंट बनना चाहें, फोन नंबर है सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven. और यूट्यूब के स्टूडेंट बनना चाहे तो मेंबरशिप सेक्शन में जाइए, वहां पर बनिए। रोज डेमो देता हूं, बाजार गिर रहा है, बढ़ रहा है, मौके मिल रहे हैं, शेयर भाग रहे हैं, उनको बेच रहे हैं, उनमें प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, शेयर गिर रहे हैं, उनके खरीद रहे हैं, दोनों तरफ के काम कर रहे हैं। कैश बैलेंस मेंटेन किया हुआ है कि बाजार गिरेगा तो माल खरीदेंगे, बाजार चढ़ेगा तो माल बेचेंगे, यही रहेगा तो जो शेयर चढ़ गए हैं उनको बेचेंगे, जो शेयर गिर गए हैं उनको खरीदेंगे। आज के आज दिन में मैंने बढ़िया शेयर बेचे जो चढ़ गए थे, और शेयर जो गिर गए थे बढ़िया उनको खरीदा, पीछे भी खरीदा था, और कैश अभी भी सरप्लस पड़ा है, आज भी काफी फंड्स पड़े हैं। अब कल परसों में देखते हैं, एक्सपायरी आ रही है, दो तीन बढ़िया कॉलें आईटीएम हो जाएंगी, कुछ माल बेच देंगे, कुछ सस्ता खरीद लेंगे। प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से प्रॉफिट कमा लेंगे। MKJ target profit strategy लगाइए, तभी share bazar में टिके रहेंगे, नहीं तो इतना रोएंगे, अपने को मारेंगे, पीटेंगे, कूट लेंगे कि हाय मैंने तो प्रॉफिट कमाने से रह गया। तो साहब मैं यही कहूंगा, ईगल बनिए, gone are bulls, gone are bears, eagle is the winner, let's be clear. जहां प्रॉफिट बुकिंग करी, बढ़िया प्रॉफिट कमाया, उनका खुलासा आज कर दूंगा, मंथली पी एंड एल दे दूंगा फ्राइडे तक, थर्सडे की एक्सपायरी है, और आप देखेंगे इस महीने लग रहा था प्रॉफिट अच्छा नहीं होगा, इस महीने भी मजेदार, बढ़िया वाला, अच्छा वाला, मस्त वाला प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी डिटेल मेंबर्स को और ये बाद में अपने Telegram channel पे भी दे दूंगा। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसी से ज्वाइन करिए ताकि आपको कुछ खास खास बातें, वहां मैं कुछ ट्रेड भी देता हूं आजकल बढ़िया।
और इंफॉर्मेशन भी देता रहता हूँ मार्केट के दौरान, वो भी आप ज्वाइन कर लीजिए। और बाकी व्हाट्सएप के और यूट्यूब के स्टूडेंट्स को तो ढेरों रोज ट्रेड मिलते हैं, आज बहुत सारे ट्रेड किए, आप भौचक्के रह जाएंगे। प्रॉफिट का डिस्कशन वीडियो के एंड में करेंगे, बने रहिएगा, मिस मत करिएगा, देखिएगा आज कितना मोटा प्रॉफिट कमाया। आइए अब बाजार की बातें करते हैं। भैया मार्केट मूड आज चरम सीमा पे था, चौरासी के लेवल पे आ गया बाजार का मार्केट मूड। एक्सट्रीम ग्रीड चारों तरफ बढ़ता जा रहा है, लोगों की भूख, लोगों की चाह, लोगों की इच्छा मुनाफा कमाने की बढ़ती जा रही है। लोग माल में प्रॉफिट बुकिंग नहीं कर रहे, उनको लग रहा है बाजार भागेगा, बाजार भागेगा तो जो शेयर अभी भागे हुए गिर जाएंगे, जो गिरे हुए हैं भाग जाएंगे, तो प्रॉफिट बुकिंग करते रहिए। अब बात करूं आज कैसे अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का काम चल रहा है, तो अमेरिका के सारे बाजार फ्लैट ही हैं, थोड़े थोड़े बढ़े हुए हैं, हल्के फुल्के गिरे हुए हैं, लेकिन टोरंटो भी ये हालत है, ब्राजील की भी ये हाल है, यूएस का भी यही हाल है। बाजार में अब इस वक्त कंसोलिडेशन हो रहा है, कुछ शेयरों को भगाया जा रहा है, कुछ को मारा जा रहा है। यही हाल अगर आप देखेंगे आपको यूरोप में नजर आएगा, चार बाजार हल्की लालियाली में और चार बाजार हल्की हरियाली में। तो देखिए कमाल। अगर आज मैं बात करूं एशियाई बाजारों की, तो भारतीय बाजार समेत ताइवान और जापान बढ़कर बंद हुए, बाकी सारे बाजार गिरकर बंद हुए। तो ये गेम चल रही है। तो इस गेम में कामयाबी उसी की होगी जो ईगल की तरह अपनी निगाहें गाड़े बैठा रहेगा। अब अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर्स भी देखिए, खास परिवर्तन नहीं आ रहा है। यूएस डॉलर स्टेबल है, क्रूड ऑयल स्टेबल ही है, रुपया स्टेबल ही है, और आज आपका टेन ईयर ट्रेजरी यील्ड भी स्टेबल है। भाइयों बहनों, बाजार के सारे इंडिकेटर स्टेबल हैं और मौके पे वो लोग प्रॉफिट कमा रहे हैं जो चौका लगा रहे हैं। अब देखिए एफ आई लगातार कैश सेगमेंट में बिकवाली कर रहे हैं। आज भी 412 करोड़ का माल बेचा, पर इसके विपरीत उन्होंने इंडेक्स फ्यूचर्स में, स्टॉक फ्यूचर्स में बड़ी खरीदारी करी, जिसके चलते 2000 करोड़ से ऊपर की खरीदारी करके गए हैं। टक्कर से ज्यादा की खरीदारी डीआईज ने दिखाई, 1177 करोड़ का। आज मैंने कई सारा माल बेचा और आज ही मैंने कई सारा दूसरा माल खरीदा। चर्निंग चल रही है, एफ आई बनना पड़ेगा, कुछ बेचना और कुछ खरीदना पड़ेगा। किसी को भी देख लो एफ आई डी आई को, कभी कुछ बेचते हैं कभी कुछ खरीदते हैं। आपको भी ऐसा तालमेल बिठाना पड़ेगा, जिसके चलते आप देखेंगे आज भारतीय बाजारों में कैश सेगमेंट में साढ़े सात सौ करोड़ की खरीदारी आई है। एफ आई की इंडेक्स लॉन्ग काफी मजबूत है, स्टॉक लॉन्ग रिलेटिवली कम हो गई है, पर इंडेक्स लॉन्ग काफी मजबूत है।
ये स्टॉक फ्यूचर आपने ठीक क्या खरीदारी थी स्टॉक फ्यूचर में?
हाँ जी सर।
क्योंकि इंडेक्स लॉन्ग तो स्टॉक की कम हो गई है, एक बार देख लो,
ठीक लिखा है सर।
थोड़ी इंडेक्स लॉन्ग कम हुई है, मेरे को लगता है स्टॉक फ्यूचर में बिकवा ली ना हो। अब बात करें Nifty50 की, तो कल बाजार बंद हुए 17,624 पर, खुले 17,707 पर, एक ठीक ठाक सी गैप अप ओपनिंग। शुरुआत में करंट नहीं था बाजारों में, गिर गए 12 बजे से पहले तक बॉटम बना गए 17,612 का, यानी पिछली क्लोजिंग से नीचे का। फिर रफू चक्कर, गोलीबाज भागते रहे, 17,754 का पीक बनाया और पीक के आसपास 17,743 पर 120 पॉइंट बढ़कर 0.68% की अच्छी तेजी के साथ बंद हुए। आज जोर लगाया HDFC लाइफ में। इसमें खबर यह है कि कंपनी का कम, जो सेबी के नियमों के अनुसार जो इनकी होल्डिंग कंपनी है उसमें 30% शेयर ले सकती थी, और HDFC बैंक और HDFC का मिलन हो रहा है तो दोनों की जोड़ मिला के होल्डिंग बढ़ जाएगी। वहां इनको रियायत दी गई है, इनके ऊपर वो रिस्ट्रिक्शन नहीं लगी है, तो जो बड़ी सेलिंग आने की इसमें उम्मीद थी अब वो नहीं आएगी, जिसके चलते ये शेयर भाग गया। टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट मेरे रडार में रहता है, हर बार 2-4 रुपए की वजह से रह गया, और आज गोली, आज ये सारे शेयर आप देखिए भयंकर तेजी के साथ बंद हुए। पर साथ में IndusInd bank, Cipla, doctor Reddy, Divi's lab, Maruti Suzuki, Sun Pharma, UAPL में गिरावट देखने को मिली। गिरावट ज्यादा गंभीर नहीं थी, बढ़त ज्यादा गंभीर थी, जिसके चलते इंडेक्स भागा। अब जो इंडेक्स है कंसोलिडेट हो रहा था, आज उठने की कोशिश की है। बार बार बाजार कंसोलिडेट होता है, मन में आता है बाजार गिरेगा, बाजार नहीं गिर रहा, बाजार वापस चढ़ जाता है। तो भैया ये चक्कर है, लोग जो है शॉर्ट करने में लगे हुए हैं। मुझे लगता है अभी शॉर्ट ना भी हो बाजार एक पकड़ बना सकता है, इस वक्त ऐसा भी लग रहा है। मैंने इस वक्त आपको चेता भी दिया और दोनों तरफ की तैयारी कर भी ली है। MACD चार्ट पे बेयरिश क्रॉसओवर तो नहीं है, बुलिश क्रॉसओवर पर मंदा होता जा रहा है और RSI अभी भी मजबूत है। अगर मैं ऑप्शन चेन एनालिसिस की बात करूं, आज कातिलाना काम हुआ है 17,700 के लेवल पर। कॉल राइटर्स भाग गए, पुट राइटर्स आ गए, ये तेजी का संकेत है। पर 17,800 पे कॉल राइटर्स जमे हुए हैं, 18,000 पे जमे हुए हैं, अठारह पाँच सौ पे जमे हुए हैं। यहाँ पे पुट राइटिंग बड़ी तो है पर कम है, तो सत्रह सात सौ पे, सत्रह आठ सौ पे एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है।
पीसीआर की बात करूं तो पीसीआर आज बढ़ा है और न्यूट्रल हो गया है। बढ़ने का मतलब है पुट राइटर्स हावी हो गए हैं, कॉल राइटर्स ठंडे हो गए हैं। अब मैं निफ्टी बैंक की बात करूंगा। निफ्टी बैंक बंद हुआ था बयालीस हज़ार एक सौ अट्ठारह पर, वहां से आज बहुत बड़ी गैप अप ओपनिंग साढ़े तीन सौ पॉइंट की। बॉटम शुरुआती दौर पे बयालीस हज़ार दो सौ सत्तर के लपेटे का, पिछली क्लोजिंग से ऊपर का, उसके बाद गोली पीक बनाया बयालीस हज़ार सात सौ चौदह का, फिर हल्का सा गिर के बयालीस हज़ार छः सौ पैंतीस पर पाँच सौ सत्रह पॉइंट की बड़ी तेजी, ये सवा परसेंट की तेजी के साथ निफ्टी बैंक बंद हुआ। लुंगी के साथ पुंगी खोल दी जिन्होंने इसमें शॉर्ट किया था। IDFC first bank, ICICI bank सब भरा हुआ है, बैंक बड़ौदा नहीं है, एसबीआई खास नहीं है, एक्सिस बैंक है, पीएनबी बेच दिया था, ये सब भाग रहे थे। गिरने वालों में इंडसइंड बैंक और बंधन बैंक और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक थे। अब अगर इसका पीसीआर देखा जाए तो इसका भी वही है जो कंसोलिडेशन के बाद ऊपर का इसने ट्रेंड बनाया हुआ है। तो निफ्टी बैंक बता दूं Nifty50 के मुकाबले ज़्यादा तेज है। हालांकि एमएसीडी चार्ट पे अभी भी कमजोरी जारी है, पर आरएसआई बहुत मजबूत हो गया है, सत्तर के ऊपर हो गया है, एक बार अस्सी का लेवल ये नाप सकता है। बाई बयालीस हज़ार छः सौ पैंतीस की क्लोजिंग थी, बयालीस पाँच सौ पे देखेंगे कॉल राइटर्स भाग गए, पुट राइटर्स दबा के आ गए। तिरतालीस हज़ार पर कॉल राइटर्स हल्के हुए, पुट राइटर्स बढ़ गए, यानी कहीं ना कहीं पुट राइटर्स दानवों की तरह आगे बढ़ रहे हैं और कॉल राइटर्स पीछे जा रहे हैं, जिसके चलते पीसीआर में बड़ा बदलाव आया, पॉइंट सेवन फोर से बढ़कर वन पॉइंट टू सिक्स हो गया। इस वक्त बाजार को फुल गर्म कर दिया है। आज प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से पाँच लाख सत्रह हजार दो सौ का प्रॉफिट कमाया। दो नई पोजीशनें बनाई, ओपल और बैरल की जबरदस्त, दो पोजीशनें स्क्वायर ऑफ करी, प्लेटिनम की एक पोजीशन, एमरल्ड सफायर की अट्ठारह पोजीशंस, अट्ठारह और दो स्टॉक स्क्वायर ऑफ किए और पाँच लाख सत्रह हजार दो सौ का प्रॉफिट कमाया। आईजीआर की एक कॉल बेची हुई थी, मैंने उसको स्क्वायर ऑफ किया जिसमें बयालीस हजार का नुकसान हुआ। मैंने उठा के आज इसमें बड़ी जबरदस्त स्ट्रेटेजी खेली, छब्बीस सौ शेयर बेच दिए। ये शेयर तीन सौ अट्ठावन के खरीदे हुए थे, चार सौ नब्बे के ऊपर बेचे हैं। इसमें मिलाकर कुल प्रॉफिट कितना हुआ, तीन लाख एक हजार के आसपास का प्रॉफिट हुआ एक शॉट में।
तीन एक हज़ार दो।
ये होता है गेम, ये लाइव डेमो है जो मैं दिखाता हूँ, ये आफ्टर लॉस के बाद है, यानी इसमें साढ़े तीन लाख के आसपास का प्रॉफिट था, बयालीस हजार घटाने के बाद तीन लाख ही गया।
सर ये आफ्टर लॉस है।
फिर गेल के सारे शेयर नहीं दिए मैंने, गेल के नौ हजार एक सौ पचास की मैंने एक कॉल स्क्वायर ऑफ करी जिसमें सत्ताईस हजार का नुकसान हुआ। फिर मैंने इसके मात्र छह हजार शेयर बेचे, अभी मुझे लग रहा है तेज हो सकता है, बाकी बाद में बेचूंगा, जिसमें लगभग कितना प्रॉफिट कमाया,
सर नेट लॉस के बाद दो लाख सोलह।
दो लाख सोलह हजार, ये घाटा घटा के कमाया। अगर इस घाटे से पहले देखा जाए तो दो लाख चालीस हजार के आसपास कमाया। तो ये होती है गेम, ये होता है खेल, ये होता है प्रभु का आशीर्वाद, ये होती है प्रभु की कृपा।
ये सब के लिए मेरे पास बढ़िया DMAT Account है। अगर आपने अच्छा DMAT Account खुलवाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे खुलवाइए। हमारे प्राइवेट Telegram channel के सदस्य बनिए, फ्री में educational वीडियोस मिलेंगी। इसी के साथ साथ bye, God bless you, happy investing, और आप stock market के बेताज बादशाह बने।